Hello friends, welcome back to be healthy channel. Be healthy channel के इस नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आप लाल मिर्च का सेवन करते हैं तो ये वीडियो आप एंड तक ज़रूर देखिए। दोस्तों, हमारे भारतीय भोजन का प्रमुख अंग है लाल मिर्च। कई लोग समझते हैं कि लाल मिर्च के सेवन हमारे सेहत के लिए हानिकारक होता है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। लाल मिर्च में पाए जाने वाले तत्व हमारे सेहत के लिए फ़ायदेमंद होते हैं। लाल मिर्च वज़न कम करने में भी बहुत सहायक होता है। इसमें कुछ ऐसे तत्व होते हैं जो हमारी चर, बढ़ती हुई चर्बी को कंट्रोल करके रखते हैं, जिससे मोटापा कम होता है। इसके यूज़ से हमें भूख कम लगने लग जाती है, जिससे भी ज़्यादा कैलोरी हम नहीं ले पाते हैं, जिससे भी मोटापा और हमारे जो वज़न होती है वो कंट्रोल रहती है। लाल मिर्च के सेवन से फेफड़े और अग्नाशय के जो कैंसर कोशिकाएँ होती हैं उसको नष्ट करने में सहायता मिलती है। इसके साथ साथ जो पेट में दर्द हो जाता है उसमें आप गर्म पानी में लाल पाउडर, लाल मिर्च पाउडर को मिला करके उसमें थोड़ा सा गुड़ मिला करके अगर आप पीते हैं तो आपके जो एसिडिटी की समस्या है या पेट दर्द की जो समस्या है उसमें काफ़ी राहत मिलती है। इसके साथ साथ रक्त संचार को भी ये सुधारती है, उसमें सुधार आता है, रक्त संचार हमारे शरीर में अच्छे से होता है लाल मिर्च के सेवन से। अगर आप लंबे और घने बाल चाहते हैं तो अपने भोजन में लाल मिर्च को ज़रूर शामिल करें। इसमें कुछ ऐसे तत्व होते हैं जो हमारे बालों में चमक बढ़ाते हैं, जो बालों की झड़ने की जो समस्या होती है, टूटने की समस्या होती है, उसमें इससे काफ़ी सहायता मिलती है। इस लाल मिर्च के प्रयोग से रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ती है, जो हमारे लिए बहुत ही आवश्यक होता है बीमारियों से लड़ने के लिए। इसके साथ साथ लाल मिर्च भोजन का स्वाद व रंगत बढ़ाती है। लाल मिर्च का तड़का अथवा लाल मिर्च से चमकता हुआ भोजन देखकर हमारी स्वाद ग्रंथियाँ सक्रिय हो जाती हैं, जिससे भूख जोरों की लगती है और हमें खाने में रुचि बढ़ती है। इस प्रकार से अगर आप को भूख न लगने की समस्या है, बीमारी है, तो आप इस लाल मिर्च को अपने भोजन में शामिल करके भूख को आप बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों, इस प्रकार से आपने देखा कि लाल मिर्च खाने के कितने फ़ायदे हैं। जो बहुत लोगों की धारणा है कि लाल मिर्च खाने से हमारे शरीर में बीमारियां होती हैं और हमारे शरीर के लिए अच्छा नहीं होता है, ये बिल्कुल ही गलत है। हाँ, किसी भी चीज़ को ज़्यादा मात्रा में खाने से उसके साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं, उसके दुष्प्रभाव हमारे शरीर पे होते हैं। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि लाल मिर्च का पर्याप्त मात्रा में अपने भोजन में शामिल करना हमारे सेहत के लिए बहुत ही आवश्यक है, बहुत ही लाभदायक है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें, शेयर करना ना भूलें। ऐसे ही और वीडियोज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्रिप्शन के साथ साथ बेल आइकन को ज़रूर टच कर दें, जिससे कि नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके और उस वीडियो को सबसे पहले आप देख पाएँ। तो मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारियों के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।